नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news for nation. JDU MLC Radha Charan Seth की गिरफ्तारी हो गई है। ईडी की तरफ से छापेमारी की गई थी। छापेमारी के दौरान उनसे पूछताछ की गई और उसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया। वहीं आपको बताते चलें कि jdu MLC राधाचरण के बाद अब बिहार के इस नेता की गिरफ्तारी होने की आशंका जताई जा रही है। आपको बताते चलें कि ईडी की विशेष टीम ने jdu MLC radha charan seth को गिरफ्तार कर लिया। आपको बताते चलें कि राजस्व चोरी, आपराधिक गतिविधि और बालू के अवैध कारोबार से धन उगाही के आरोप में इनकी गिरफ्तारी की गई है। radha charan seth को आरा के अनाइट में बिहारी मिल के पास उनके फार्म हाउस आवास में बुधवार को देर शाम गिरफ्तार किया गया। इससे पहले बुधवार की सुबह आरा में उनके चार और पटना में दो ठिकानों पर छापेमारी की गई, जो देर शाम तक चली। इस दौरान अनाइट में फार्म हाउस में एमएलसी से लंबी पूछताछ की गई। छापेमारी के दौरान जब्त किए गए संवेदनशील दस्तावेजों और इनमें दर्ज जानकारी को लेकर उनसे सवाल जवाब किया गया। सूत्रों के अनुसार सवालों का स्पष्ट रूप से जवाब नहीं दे पाने पर ईडी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। छापेमारी के दौरान उनके आरा और पटना स्थित ठिकानों से कोई महत्वपूर्ण कागजात बरामद किए गए हैं। इनमें निवेश और अवैध लेन देन से जुड़े कागजातों की संख्या अधिक है। सूत्रों के मुताबिक कागजातों में पैसे की हेराफेर करने से जुड़े कई पुख्ता परिणाम मिले हैं। इनमें अवैध लेन देन के अलावा इनसे जुड़े अन्य कई पहलुओं पर भी पूछताछ की गई है, जिनका जवाब संतोषजनक नहीं मिला। ईडी की टीम ने उन्हें पीएमएलए यानी कि prevention of money laundering act के प्रावधानों के अंतर्गत गिरफ्तार किया है। प्रावधानों के अंतर्गत गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी के बाद उन्हें पटना स्थित ईडी कार्यालय में रात करीब नौ बजे लाया गया। इसके बाद उन्हें मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया गया। आरा में एमएलसी के दो आवासीय परिसर, एक रिसोर्ट और एक होटल है। वहीं पटना के बोरिंग कैनाल रोड स्थित उनके आवास में बेटा कन्हैया कुमार रहता है। यहां भी ईडी की टीम ने घंटों छानबीन की। पटना में उनका एक अन्य ठिकाना भी है। फिलहाल छापेमारी के दौरान जब्त किए गए सभी कागजातों की सघन जांच की जा रही है। इसके बाद ही केंद्रीय जांच एजेंसी इस मामले को लेकर कुछ अहम खुलासे कर सकती है।
कागजातों के अलावा किसी ठिकानों से किसी तरह की चल संपत्ति की बदगी या जब्ती की कोई आधिकारिक तौर पर सूचना नहीं मिली है। छापेमारी की इस कार्रवाई से एक पखवाड़ा पहले यानी कि 30 और 31 अगस्त को लगातार दो दिनों तक राधाचरण सेठ 1 सितंबर और उनके बेटे कन्हैया कुमार के पटना स्थित ईडी के कार्यालय में सघन पूछताछ की गई थी। इस दौरान कई अहम बातों की जानकारी मिली थी। आपको बताते चलें कि आयकर विभाग ने भी 2022 में राधाचरण सेठ और उनके पार्टनर अशोक कुमार गुप्ता की कंपनियों के ठिकानों पर सघन छापेमारी की थी। इस दौरान 150 करोड़ रुपए से अधिक टैक्स चोरी की बात सामने आई थी। इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े तथ्य सामने आने के बाद इस मामले को ईडी ने अपने पास लेते हुए जांच शुरू कर दी थी। जहां एक तरफ कल राधाचरण सेठ जो जदयू के एमएलसी हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है। ईडी की छापेमारी के दौरान जब उनसे ये सवाल किया गया तो उस सवालों के जवाब संतोषजनक नहीं थे, जिसके बाद राधाचरण सेठ की गिरफ्तारी हुई है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहें news4nation. धन्यवाद।